नमस्कार स्वागत है आपका समाचार एक्स्प्रेस में मैं आपके साथ नेहा वर्बा करणाल में लोक डाउन के दोरान परशासन द्वारा जनता को राहत देने के लिए सभी दुकानों का समय सुभे आठ से दोपहर दो बजे तक कर दिया गया था लेकिन पहले ही दिन बाजार में इतनी भीड हो गई कि पुलिस और प्रशासन को भारी मशक्कत करनी पड़ी इसी दिन करोना वाइरस का केस भी एक्टिव हो गया जिससे प्रशासन में हड़ कम्प मच गया बाजारों में भीट ना हो इसके लिए प्रशासर ने करणाल के कई स्थानों पर ओड और इवन के हिसाब से दुकाने खोलने का नियम बढ़ाया यानि कि एक दिन एक नंबर की दुकान और अगले दिन दो नंबर की दुकान खुलेगी वीरवार को एक नंबर की दुकान खुलने का दिन था तुथा दो नंबर की दुकान बन रहेगी ओड इवन का क्या फायदा हो रहा है इसका जायजा लेने के लिए समाचार एक्सप्रेस की टीम बाजार में ग利ए इस नियम का एक लाब यह भी देखने को मिला कि बाजार में पिछले दिनों की अपेक्षा भीड कम नजर आई वहाँ भी सड़क पर कम दिखे यह देखकर मन में यह विचार आया कि ओड इवन का यह नियम काम्याब है लेकिन आपको यहाँ पर बता दे कि जिस तरह से करणाल में आज सोशल डिस्टेंसिंग के धचियां उड़ी वह काफी हैरानी जनक है एक दुकान पर ग्रहाकों की भीड है कैमरे को देखते ही दुकान दारों द्वारा ग्रहाकों को इधर से उधर कर दिया गया उनसे क्या पार्चित हुई यह भी आग को सुनवाई देखे क्विशेश रिपोर्ट दोस्तों मैं हूँ तरुन मदान और अब इस समय देख रहे हैं समाचार एक्स्प्रेस में आपको बता दूँ कि इस समय हम मवजूद है करनाल के कुंच पुरा रोड पर यह करनाल का कैसा पौश इलाका है यहां पर लोग ग्राकों का आना जाना 2400 गंटे रहता है भारी बढ़ कम रश रहता है जाम की स्थिती रहती है मैं आपको एक और बता दूँ कि करोना के चलते पूरे करनाल पूरे प्रदेश भर में लोगडाउन की लोगडाउन चला दि इसको देखते हुए तुरंत परशाशन ने अपना निर्णे को बदला और आपको बता दें कि उसके बाद परशाशन ने ओड इवन सिस्टम को लागू करने का नियम बताया आज वीरवार का दिन है इक दिन एक नंबर वाली दुकान खुलेगी आज वीरवार का दिन मैं द करने में पांच मिन्ट का जो था एक किलो मिटर को चलने में कई मिन्टों का समय लग जाता था लगातार जाम की स्थिती रहती थी लेकिन और इवन जो अब काम्याब होता दिखाई दे रहा है ग्रहाक भी कम हैं धीड भी कम हैं दुकाने भी कम खुली हैं इसका असर जरूर गुष्ट च्वाइन को ने मिलते जा रही है किन्म प्रेंट बीमारी को सखत हो गया इसके लिए उसली ने वेपारियों से और आम जनता से थे अपील करते हैं जैसे जैसे प्रेंटिशन की लिए आ रही है वह उनका पालन करें ताकि इस गंभीर विमारी से बचा जा सके जी आप यह बताएं जब से ओडिमा स्टाट हुआ है कैसे प्रेले में सरकार का धनेवद करूँए सरकार परशाष्चन करनाल का बहुत ही अच्छा है जो हमारे बारे इत्रह सोच रहे हैं फैस जब खुली थी मार्गीट तो बहुत जाकरा उड़ता मतलब दिक्कत ही सभी को ह अपने अपने सेंटर में जो कस्मर्स आ रहे हैं उनकी सुविधा को देखते लिए क्या क्या अरेजमेंट कर रखे हैं सबसे पहले हमने एंट्री के ओपर हैंड वाश रखा हुआ है उसके पास सेंटर जी के लिए इंटरनल लगा हुए उसके पास फिर हम स्कैनिंग मिशीन लगा हुए है और मास्क भी कस्पर को प्रवाइड कराते हैं विदाउट मास्क कस्पर को एंट्री कर रहे हैं और स्कैनिंग भी करना चाहेंगे करनाल परशाशन और जंका से मैं सबी दिवानु और सोचल डिस्टेंस रखें गवराने की जूरुत नहीं है सिर्फ सोचल डि पूरी तरह के रिजमेंट कर रखें इन्होंने सोचल डिस्टेंस को जूरूरी बताया और साथ ही साथ करनाल परशाशन और जनता का धन्यवाद भी किया कि करनाल परशाशन ने जो और इवन स्टार्ट किया है इसे सबी लोग कंफ़टेबल फील कर रहे हैं यह खुद भी क हैं दो नमबर वाली बंद हैं इकल इनकी दुखान भी बंद रहेगी अब हम कहीं और चलने का परियास करते हैं कुछ और लोगों से बात करते हैं मैं तरह मुदान वीडियो जर्नल सनी चोदरी साथ समचेर एक्सप्रेस के लिए धन्यवाद करनाल के करन गेट परस्थित आ जा अरहे हैं अरहां तो यहां पर वहांनों की लंबी-लंबी कतार होती थी लेकिन अब यह दुकाने ओडिमन के इसाफ चल रही है तो दिखें एक दुकान दिखा दो यहां को plausible किया रहा है ना एं दुकान दार नहीं समझारें कि आप क्यूंसा बढ़ा सब वेटिंग में उससे पहले सब लोगीविजाब यह थी अंदम पास है अधर करते हैं किया है है यह सबसक्तु करते हैं यह यह सैनिटाइजेशन की करते हैं सब को कर रहे हैं अच्छी बाता सर आप यह कीजी हम तो खुद कहते हैं कि गंबीर बिमारी है आप लोग बची जनता भी सयोग देगी आप भी सयोग दीजिए सर यह थे हमारे साथ एक गुलाटी कवार्मेंट के संचाला हां जी अब यह थी मैं इसे बात करने का प्रयास करू जरूरी है कि नहीं है जरूरी तो है बहुत जरूरी है तो मैं इसका फाइदा के हमें ही मिलेगा तो आप क्या पील करना चाहेंगे लोगों से भी और आपने आप से अर्जंता से सोशल डिस्टेंस का पूरा पालन किया जाए बस उतनी जैसे आप परशाष्चा ने रियायत को मैं भी मार्केट तब बहुत जादा इससे टियुक्त फारक और यहां पर आप क्राउड देख सकते हैं किस तरह से लोग कड़े हैं इनने तो हम भी आप से अपील करते हैं प्रशाशन भी आप लोगों से अपील कर रहा है कि जुन दिशा निर्देद दिये जा रहे हैं अपना मास्क का उप्योग करें सेनिटाइज का उप्योग करें ठीक है सर सोशल डिस्टेंस को मेंटेन करें लेकिन हमने अभी देखा कि आपकी दुकान पर पांस साथ कस्टमर घड़ ते जिसके आप को नहीं लगता कि सोशल डिस्टेंस को होनी चाहिए सर जैसे आठ एक ही फैमिली से जैसे आठ कंडिडेट खड़े थे तो उसमें दुकांदार क्या कर पाता देखिए मेरी बास नहीं है आपका कहना है कि यह की प्रिवार से आठ लोग मार्केट में आ गए खरीददारी करन आपको इस बीमारी की गंबीरता का पता है कि प्रिवार के साथ लोग आ गए तो दुकांदार के लिए परशानी होगी आईये मैं एक बहुत जगा लेकर चलता हूँ मैं आपको यहां दिखाना चाहिए है किस तरह से सोशल डिस्टेंस करन गेट पर हैं दिखा आपको दिखा ऒए खिर् सब्सक्राइब करने के लिए एक दम से आ रहे हैं तो भी कहिने के गंभी स्थिती को पैदा कर सकता है हम जंता से यह पील करेंगे कि अगरा वो खरीद्दारी करनी है और दुकाने खुलनी है तो ऐसा ना करें कि एक परिवार के आठ लोग एक दिन मार्केट में आ जाएं कोई भी चीज यहां पर नहीं है यह देखे किस तरह से रश है किस तरह से आप देख सकते हैं दुकान के अंदर का नजारा सोशल डिसेंस बिल्कुल नहीं है यहां पर मैं इसे जनने का प्रयास करूंगा भी क्यों नहीं मैंटें कि अगया रहा है प्रशाशन विए पूरा सहयोग कर रहा है आप बेजनता का सभी आप दोड़ा पर पूरा सहयोग कर रहा है आप बी जनता का सयोग करें हमारी आपसे यह अपील है आए आगे चलते हैं दिखाते हैं कुछ और नजारा यह देखिए अब एक उस दुगान पर हम पहुंचे मदान गार्मेंट के नाम से दुकान है यहां पर लोग खरीदारी के लिए खड़े हैं लेकिन सोशल डिस्टे यह देखिए जानता मानती है यह बाहर खड़े हैं यह बाहर खड़े हैं आप क्या क्याना से बच्छों के कपड़े बबबड़े तो आप जरूरी है हम तो डेड़ मिने के बादी बजार में आए हैं आज हमारी आपसे भी यह अपील है कि फिर जो सरकार के दिशा निर्देशाब उनको पालन करें विमारे से बचा जाता है इनका यह कहना है कि सरकल लगा रखे हैं दुकान के बार कस्टमर सरकल पर खड़ा है दो कस्टमर बादी यह कास्मर को अंदर जाने दिया जाता है अंदर जाने दिया जाता है हम फिर एक बार कहेंगे अपीly करेंगी विमारी से बचने के लिए अब यह एक और दुकान का नजा रहा है यहां पर भी आप देख सकते हैं हिए अब यह के सामने आते ही डिस्टैंस खतम हो ज मार्केट खोली है लोगों को समझाते हैं सब्सक्राइब करते हैं अलग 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 रहें अब देखिए छोटोटे बच्चे को साथ लिगा हुए हैं किस को क्या क्या समझा हो गया एक एक समाल लेना होता है कि जनता नहीं समझ पारी एक समान के लिए चार आदमी पांच आदमी परिवाश से निकल कर आ रहे हैं चोटे-चोटे बच्चों को साथ लेकर आ रहे हैं यहां आपको पहले भी बता चुका हूं कि यह विमारी को पार्टी विशेश व्यक्ति विशेश को देखकर नहीं आती यह एक संकरमित विमारी है यह ना भेले इसके लिए परशाशन लगातार प्रयास कर रहा है मीडिया भी लगातार जागरूप कर रही है हमें संकरमन की चेन को तोड़ना है ताकि हम करनाल को एक बेतर सीती में पुंचासो कि मैं आपको एक और बता दूं कि पिछले कुछ द प्रवाइजरी की पालना बेहती अवश्यक है बेहती जुरूरी है ताकि संकरमन की चेन को तोड़ा जा सके मैं तरुनुमदान वीडियो जर्नलिस्त सन्नी चोदरिया समचार एक्सप्रेस के लिए धन्यवाद आज सीटी थाना प्रभारी द्वारा एक ऐसी दुकान को सील किया गया जिसके खुलने का दिन आज नहीं था बावजूद इसके वह दुकान खुली थी सूचना मिलते ही मोके पर पहुच कर दुकान को सील कर दिया गया लेकिन जिस तरह से सोशल डिस्टैंसिंग की धज्ज की पालना करने के लिए जागरूख कर रहा है समाचार एक्सप्रेस भी लगातार आप सभी से अपेल कर रहा है कि किरित्या आप अपने घरों में रहें केवल और केवल जरूरत पढ़ने पर ही घर से बाहर निकले देखिए क्विशेश रिपॉर्ट अब यह आपको दिखाना जाओंगा किस तरह से उस दुकान को सील कर दिया गया इस समय पूरे दिखी पुलिस की आला दिकारी मुझूद है पुलिस के बात करने का प्रयास करूँगा सब्सक्राइब करने के लिए पब्लिक डिस्टेंस बनाने के लिए टॉन्टिफॉर इंटु सेवन जो लगी फॉर्स भी दिस्टेंस बनाने के लिए जिसे देखते हैं चेकिंग थी आज इवन नंबर जो चलने थे अपना और नंबर की आज रो थी और जिसमें कुछ इवन नंबर खुले है जिनमें एक शॉप है जो कि अमारे ट्राफिक बूत के पास थी इसे सील कर दिया गया और आगे जो इनके इसके लावा एक दू दू देखे बिल्कुल अब लोगों को जागरूप करने वाली कमीनी लोग जागरूख हैं और यह अपना अब जो मुरुखता अपनी दिखाने का काम कर रहे हैं जो ऐसा काम करने हैं तो इस बात को सब्जिए अगर आप सभी लोग या हम सभी एक इकठे होकर चल जाएंगे तो यह कुछ भी नहीं है हमाई शोशल डिस्टैंसिंग बनाने में हम रूल को फोलो करने लग जाएंगे तो पुलिस फोर्स को परशासन को भी इतने दक्के नहीं खाने पड़ेंगे इतनी बार बार आपके बहुत समझाने की जरूरत नहीं है दिन में दो से चार बाज अनाउ और जो भी अगला कारव भी बूस्टैंसिंग आये ट्राफिक बूत के पास और के सेनेटेरी के नाम से है जो कि हमारे ट्राफिक बूत के पास मेर रोड पर है यह थे मारे साथ सिटी एस चो फरजिंगर सिंग जी इनका यह कहना है कि इस दुकान को सील किया कि उसना अपनी साथ नहीं खुलाता सर शहर में और भी को यह से आपके बिल्कुल है अभी एक दो शॉप से और है उन्य हूं से इस प्पर सह दुकिन को से यहीं करने अट मार्केट में है मेर मार्केट में जो स्टेशनरी के शौप थी जोसका आज नंबर नहीं है जो की ईवन नंबर है यूभी लोगों को बड़ी अच्छी तरह से बता दे अगर आगर घृस На तो आज जैसे आज ओर नमबर था कि जो दुकाने ख़लेंगी लेकिन इसने इवन नमबर वाली दुकान इसने कोल रखी दिशको बोला था तो वाइलेशन पाएगी तो हमने स्टिक्ली फोलो करते हुए जो रूल का जो वाइलेशन करेंगे उसके दुकाने सील कर दिया और जो बाकि है उनमें चलना प्रोसेस सर इन्होंने हमें बताए इससे पहले CTS यह हमारे से पूरी जानकरी विस्तरिक्स विस्तार से हमें जानकरी दे चुके हैं कि करनाल पुलीस ने इस दुखान को अब सील कर दिया है करनाल पुलीस का यह भी कहना है कि इनने ओर ने दू-t्न दुखानां खुले होने की शिकायते मिल रही है अगामी कार्वाई उन दुखानों पर मिला ही जाएकती और किसी भी तरह से कोई भी कोई भी प्रदाश नहीं की जाएगी इनुका ये भी कहना है कि जनता को स्वेम जागरुग हो ना होगा जनता जागरुग हो तो करनाल पुलिस को करनाल परशा से इनको इतना परयास ना करना पड़े क्योंकि पिछले कई दिनों से लगा अध्तार वो लोगों को समझाते आ रहे हैं सम को सील किया गया है अब पुलिस अगामी कारवाई के लिए क्या करती है यह पुलिस हमां बता चुकी है किनके खिला पर्चावी दर्ज हो सकता है रूल को तोड़नेगा मैं तरुन मदान वीडियो जर्नलिस सनी चोदरिया समचर एक्सप्रेस के लिए धन्यवाद ऐसे ही ले